हेलो फ्रेंड्स, आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। ये है M S eight quantitative analysis for managerial application के अंदर जो IGNOU से एम बी ए कर रहे हैं उसका सबसे हार्ड कोड माना जाता है एम एस जीरो एट। तो बहुत ही स्टूडेंट्स की डिमांड थी कि एम एस जीरो एट के ऊपर कोई वीडियो बनाया जाए ताकि उसको अच्छे से क्लियर किया जाए। जहाँ तक मैंने भी इसको किया है, एम बी ए किया है और दूसरे स्टूडेंट को मैं देखता हूँ तो एम एस एट की वजह से कई कई साल हो जाते हैं और उनकी वजह से जो है डिग्री पीछे हो जाती है। और डिग्री पीछे होने की वजह से जो दो साल का कोर्स है वो चार साल, पाँच साल, छः साल ऐसे खींचता चला जाता है। तो इसमें मैं बताऊंगा, क्योंकि मैंने एक्सपीरियंस किया है तो इसको हम अच्छे से क्लियर करेंगे और अच्छे से इसकी पढ़ाई करेंगे, क्लासेस करेंगे। हो सकता है क्लास थोड़ी लंबी हो, लेकिन आपको स्किप नहीं करना है क्योंकि इसको बनाने में मैंने बहुत ही मेहनत किया है। और धीरे धीरे हम सभी यूनिटी को ऊपर जो है क्लास लेके आएंगे और आप उसको अच्छे से क्लियर करके अपने फर्स्ट अटैम्प्ट में आने वाले एग्जाम में आप इस क्लियर करके अपने एग्जाम को, अपनी डिग्री को कंप्लीट करें। तो आशा करता हूँ कि आप इसको स्किप नहीं करेंगे, क्योंकि जो मैंने मेहनत किया है इस वीडियो को बनाने में और आगे जो इनकी वीडियो आएंगी वो आपके लाइक और सब्सक्राइब के ऊपर होंगी। जितना आप इसको पसंद करेंगे तो मैं समझूंगा आप लाइक कर रहे हो, तो इसके ऊपर जो है नेक्स्ट वीडियो जल्दी से जल्दी लेके आऊँ। और जितने आप सब्सक्राइब करोगे तो मुझे लगेगा कि हाँ, हमारे जो है स्टूडेंट्स को अच्छा लग रहा है। तो फिर धीरे धीरे मैं आपको प्रोजेक्ट के ऊपर बताऊंगा, सिनॉप्सिस कैसे बनानी है वो सब बताऊंगा, लेकिन वो तभी बताऊंगा जब आप मुझे थोड़ा सा आगे बढ़ने का मौका दोगे और लाइक और सब्सक्राइब करोगे तो मुझे लगेगा कि हाँ, चाहने वाले ज़्यादा हैं तो इसके ऊपर वीडियो बनाया जाए। तो सबसे पहले मेरे ऊपर जो कमेंट आया वो बोला यार एम एस एट के ऊपर कुछ वीडियोज़ बनाओ, तो मैं एम एस एट के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ, तो जो सबसे हार्ड टॉपिक है। लेकिन अगर आप इसको स्किप करोगे और अपनी नेक्स्ट वीडियोज़ जो है देखोगे तो एक के ऊपर एक बेस है, क्योंकि ये मैथमेटिकल टाइप की एक यूनिट है, पूरा मैथमेटिक्स है इसके अंदर। तो आपको जो है इसको स्किप नहीं करना है, शुरू से लेकर लास्ट तक सभी वीडियोज़ को देखना है। और ये है फर्स्ट वीडियोज है एम एस एट के ऊपर। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, आप देख रहे हैं मेरा Self Gyan चैनल, जिसके ऊपर जो है हमने M S ninety one, M S nine, M S five ऐसे करके बहुत सारे उसके ऊपर इम्पोर्टेंट वीडियोज़ बनाए हुए हैं, जिसमें आपको मिलेंगे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में आते हैं। आप उन एग्ज़ाम के टॉपिक के ऊपर हिट करना है और अच्छे मार्क्स ला के अपने एम बी ए हो, बी ए हो, जिस तरीके के भी एग्ज़ाम है आप उनको क्लियर कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे मैं धीरे धीरे एम बी ए की अपनी सभी क्लासेस जो है अपलोड करने वाला हूँ। वैसे मैंने इनके ऊपर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर कुछ वीडियोज अपलोड कर दिए हैं, लेकिन जो क्लास है वो एम एस एट से शुरू कर रहा हूँ। तो please like and subscribe my channel. चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले एम एस एट, ये है quantitative decision making and overview. तो इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी, सबसे पहले मैं एज ए इंट्रोडक्शन आपको बता देना चाहता हूँ। इस एक्सरसाइज हम जो है ये धीरे धीरे क्लास को जो है हिंदी और इंग्लिश में दोनों में मिक्स करके पढ़ेंगे। हिंदी में मैं ज़्यादा यूज करूँगा क्योंकि मैं आप उसी हिसाब से उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके जल्दी से जल्दी उसको कंप्लीट कर लेना। तो सबसे पहले जब हम किसी ऑर्गेनाइजेशन के कोई ऊपर कोई डिसीजन लेते हैं, किसी प्रोडक्शन के ऊपर, किसी चीज़ मार्केटिंग के ऊपर, किसी किसी भी चीज़ का जो हमारे हम जो डिसीजन लेते हैं वो हम किसी ना किसी फैक्ट्स के ऊपर लेते हैं। तो डिसीजन मेकर को एक इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत होती है कि भाई जैसे मान लिया हमें अपनी सेल्स बढ़ानी है तो मार्केट में कितनी रिक्वायरमेंट है, कितनी हमें सेल्स करना चाहिए, कितना हमें प्रोडक्शन और उसी हिसाब से बढ़ाना चाहिए, अपना बजट के हिसाब से हमें और ज़्यादा लगाना पड़ेगा। तो इन सब चीज़ों के लिए क्या होता है, एज ए मैनेजर उसको एक डिसीजन लेना पड़ता है और वो डिसीजन जो है फैक्ट के ऊपर होता है, इन्फॉर्मेशन के ऊपर होता है, जो इन्फॉर्मेशन हमें प्रोवाइड की जाती है। चाहे यूनिट छोटी हो, चाहे बिजनेस छोटा हो या बड़ा हो, हर एक के अंदर जो है छोटे व्यापारी हो या बड़ा व्यापारी हो, कोई भी हो, छोटा मैनेजर हो बड़ा मैनेजर हो, सभी को डिसीजन लेना पड़ता है। टॉप मैनेजमेंट पे हो या लो लेवल मैनेजमेंट पे कोई जॉब कर रहा है तो डिसीजन हर एक को लेना पड़ता है उसी हिसाब से। तो सबसे पहले डिसीजन के किस बेस पे होता है, सबसे पहले डिसीजन होता है मार्केट के जो प्रोडक्ट है उसको उसके ऊपर भी ले सकते हैं। जैसे इसमें दिया है कि मार्केटिंग मार्केटिंग करना है कि नहीं उस प्रोडक्ट का। अगर छोटी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर बात कर रहा है उसकी मार्केटिंग करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो छोटा बिजनेसमैन है उसको सब जानते हैं उस एरिया में और सभी कस्टमर को भी वो जानता है, तो उसकी मार्केटिंग की इतनी ज़रूरत नहीं होती। उसके बाद टेस्ट मार्केटिंग किसी प्रोडक्ट का उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए हमारी शॉप है और मैं भी ओनर हूँ और मैं जो है अपने प्रोडक्ट के बारे में अच्छे से जानता हूँ और मेरे प्रोडक्ट के बारे में मेरे आसपास के एरिया में जानते हैं, जो हमसे रेगुलर कस्टमर सामान लेने आते हैं सब जानते हैं, तो हमें टेस्ट मार्केटिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद मैनेजर, जब मैनेजर ही जो है खुद ओनर हो, मैं मैनेजर हूँ, मैं ही ओनर हूँ, तो मुझे हर एक चीज़ के अपने शॉप के, अपने बिजनेस के हर एक चीज़ के बारे में पता है। तो as a manager, as a owner मुझे जो है किसी भी चीज़ की ओर डाटा, पर्सनल डाटा रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हर एक चीज़ के बारे में भली बात मेरे को मालूम है। तो प्रोग्रेस ऑफ वर्क के बारे में जानने की कोई ज़रूरत नहीं है, एक्स्ट्रा रिकॉर्ड रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखो हर टाइम तो मैं अपने शॉप्स में, अपने बिजनेस में रहते हुए मुझे क्या ज़रूरत है, मेरा छोटा बिजनेस है, हर चीज़ मेरी उंगलियों पे है, तो उसको कोई प्रोग्रेस रिपोर्ट वर्क की ज़रूरत नहीं है।
Any fact of owner needed could be learn directly from the observation. मुझे हर एक चीज़ का डायरेक्टली पता चल जाता है। कस्टमर आएगा, वो बताएगा यार आपका ये कम कमी पेशी चल रहा है इस प्रोडक्ट में, उसको ठीक कर लेंगे सर, इसमें जो है इसको और अच्छा ऐसे कर सकते हो, तो वो सब पता चल जाता है। इम्प्रूवमेंट कैसे करना है, क्या सजेशन आ रहे हैं, सब चीज़ तो वो डायरेक्टली ऑब्जर्वेशन से हमें पता चल जाता है। तो उसके लिए हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब हमारी ऑर्गेनाइजेशन जब थोड़ी सी बड़ी हो जाती है तो उसको डिसीजन लेने के लिए क्या चाहिए, रिलीवेंट इन्फॉर्मेशन हमारे पास होनी चाहिए। ठीक है, जब कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन होता है जब फिर उसी हिसाब से हम अपने पीपल, अपने जो जॉब्स में है, अपने जो वर्कर्स हैं उनको ट्रेन करना है ताकि जो है हम इफ़िशियंटली एंड इफ़िशियंटली और अच्छे से जो है क्रिएटिवली अच्छे से जो है उसका मैनेज कर सकें। देखो इसमें दिया होगा technique made valuable contribution toward the revenue, effective decision making के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फाइनेंस में, प्रोडक्शन में, पर्सनल में, हर एक डिपार्टमेंट में उसके लिए ज़रूरत है। ठीक है, जैसे प्लानिंग क्या करनी पड़ेगी, रीजनल प्लानिंग करनी पड़ेगी, transport, public health, communication, military, agriculture, हर एक जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, छोटी था तो सब पता था, बड़ी है तो उसी हिसाब से डिसीजन लेना, उसी हिसाब से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, उसी हिसाब से उसको जो है उसके बेस पे हमें डिसीजन लेना पड़ता है कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। ठीक है, डिफरेंट टाइप ऑफ ज़्यादा टूल्स आ गए हमारे पास, उसके ऊपर हम एनालिसिस कौन से के ऊपर करें तो कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ी है आज की डेट में मैनेजर के लिए। हाई स्पीड कंप्यूटर्स आ गए, उससे भी क्या हुआ है, जो कैलकुलेशन करने का तरीका वो थोड़ा फास्ट हो गया है। लेकिन इन सब चीज़ों को होते हुए भी नकारा नहीं जा सकता, फिर भी जो है क्वांटिटेटिव अप्रोच जो है वो हमें चाहिए, जिसके बेस पे हमें डिसीजन लेना पड़ता है। तो ये थी हमारी, तो उनको नकारा नहीं जा सकता है और उनके बेस पे हमें जो है डिसीजन लेना पड़ता है। अब हम चलते हैं मीनिंग, ये आ सकता है थोड़ा सा शॉर्ट नोट में, meaning of quantitative and techniques. अच्छा हाँ, मैं ये बताना चाह रहा था कि आप जो है फर्स्ट यूनिट है, इसमें शॉर्ट नोट जो है मिनिमम दस नंबर का आने की संभावना है। जो स्टूडेंट मैथमेटिक्स में वीक है, सीधा सा फंडा है एम एस एट का, जो मैथमेटिक्स में वीक है उसको जो है जो विदाउट मैथमेटिक्स के क्वेश्चन आएंगे तीस पैंतीस नंबर के, वो नहीं छोड़ने हैं। कम से कम पैंतीस या चालीस नंबर के ऐसे क्वेश्चन आते हैं जो विदाउट मैथमेटिक्स के होते हैं, अगर आप उनको भी करोगे तो आप पास हो जाओगे। तो वह इसी टाइप के आएंगे, meaning of quantitative techniques, simple rand SIM, वो सैम्पलिंग क्या होती है, प्राइमरी डाटा क्या होता है, सेकेंडरी डाटा क्या होता है। तो आप जो है जो विदाउट मैथमेटिक्स जो बार बार जो है फेल हो रहे हैं या मैथमेटिक्स की वजह से वीक हैं, उन्होंने पहले कभी नहीं पढ़ा है, तो वो जो है इसको ले सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो विदाउट मैथमेटिक्स के क्वेश्चन है जो मैं अभी हम क्लास कर रहे हैं, इन टाइप के क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है।
तो इसका मीनिंग ये है कि जो हम नापते हैं स्टेटिकल, मैथमेटिकल, न्यूमेरिकल एनालिसिस करते हैं, जो डाटा हम कलेक्ट करते हैं, हम कोई पोल्स करते हैं या किसी को क्वेश्चनेयर देते हैं, उनसे क्वेश्चन भरवाते हैं कि आपको क्या अच्छा लगता है क्या बुरा लगता है, सर्वे करते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों से जो हमें पहले से जो डाटा है उसको फिर हम मैनिपुलेट कर लेते हैं। कोई डाटा कहीं हमें मिला, उसको पहले से है अवेलेबल था एज ए प्राइमरी डाटा, उसको मैनिपुलेट करके हमने कोई डाटा बनाया, फिर उसमें कोई टेक्निक के यूज किया, तो इन सबको कहते हैं हम क्वांटिटेटिव टेक्निक्स। तो ये जो टेक्निक्स हैं ये दो टाइप की टेक्निक्स होती है क्वांटिटेटिव टेक्निक्स। पहली होगी स्टैटिकल टेक्निक्स, ये वाला, और दूसरी जो है ऑपरेशन रिसर्च। इसके ऊपर यूनिट में आगे भी बताया गया है, इसको प्रोग्रामिंग टेक्निक भी बोलते हैं, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे क्वांटिटेटिव जो है, हम जो research quantitative approach of decision making require the problem of define, ये लैंग्वेज थोड़ी सी हार्ड है, आपको सिंपल लैंग्वेज में लिखना पड़ है कि भाई जो हम डाटा कलेक्ट करते हैं, प्राइमरी डाटा कलेक्ट करते हैं या सेकेंडरी डाटा जो होते हैं, जिसके बेस पे जो है हम उसके ऊपर टेक्निक अप्लाई करके हम डिसीजन लेते हैं, तो वो जो डिसीजन होंगे वो वो जो है कहलाती है क्वांटिटेटिव टेक्निक्स, ठीक है। एज ए सिंपल लैंग्वेज में मैंने आपको बता दिया है, इसके हार्ड लैंग्वेज के आप अंदर जाओगे तो थोड़ा सा मुश्किल होगा। तो कोर्स ऑफ एक्शन बताया गया है, ठीक है। तो ये था इसके बारे में। अब statistical and operation research, statistics and operation research के बारे में, तो इसमें बताया गया है स्टैटिक एंड ऑपरेशन रिसर्च के बारे में। प्लूरल सेंस में जो स्टैटिकल डाटा है, रिसर्च बेस, तो इसमें है ये स्टैटिकल डाटा, ये जब डाटा जो है ज़्यादा होता है, काफ़ी संख्या में काफ़ी डाटा होता है, ठीक है। इसमें दी डिस्क्रिप्शन में take count to measurement, for example college है जैसा कोई, उसमें कितने स्टूडेंट है, ये सिंपल डाटा हो गया, लेकिन कितने मेल है कितने फीमेल है और बढ़ गया। फिर कितने जो है मैरिड है कितने अनमैरिड है और ज़्यादा बढ़ गया, कितने ग्रेजुएट है कितने अंडर ग्रेजुएट है और ज़्यादा डाटा बढ़ गया। उसके बाद कितने जो है हाइट और कितना उनका वेट है, तो डाटा काफ़ी वास्ट हो गया, काफ़ी ज़्यादा हो गया, प्लूरल हो गया, बहुवचन में हो गया हिंदी में जिसको बोलते हैं, तो ये हो गया स्टैटिकल डाटा। उसके बाद सिंगुलर सेंस में अगर किसी को डाटा कलेक्ट करना है तो आपको इसमें एक चीज़, तो सिंगुलर सेंस का जो मेथड है, अब इसमें एक चीज़ बताता हूँ मैं आपको, ये तीन चार वर्ड दिए हुए हैं, इनको ज़्यादा याद रखना है। जो लार्ज वॉल्यूम में इंटरप्रिटेशन, जो लार्ज वॉल्यूम में हम डाटा इकट्ठा करते हैं सिस्टमेटिक मेथड से, पहले कलेक्ट करते हैं, फिर ऑर्गेनाइज करते हैं, फिर क्लासीफाई करते हैं, फिर प्रेजेंट करते हैं, फिर एनालिसिस करते हैं, फिर इंटरप्रेट करते हैं इंफॉर्मेशन को, तो फिर उसके बेस पे जो है हम जो है डिसीजन लेते हैं।
तो प्रोसेस क्या है डाटा का, ये पांच वर्ड एक सिस्टम में लिख लेना है। पहले डाटा का कलेक्शन, फिर ऑर्गेनाइज करते हैं। डाटा बहुत वास्ट था, उसको सिस्टमेटिक तरीके से ऑर्गेनाइज किया, फिर क्लासीफाई किया ज़रूरत के हिसाब से, फिर इसको प्रेजेंट किया कि भाई, फिर उसको एनालिसिस किया, फिर उसका इंटरप्रेट किया। तो ये एक जो डाटा हम लेते हैं प्राइमरी फॉर्म में उसके बारे में इन्होंने बताया गया। बाकी ये जो है आगे की यूनिट में आएगा। उसके बाद ये मैंने बताया डी, इसको आप कैसे लिखना, D O P T, D O P A I, ठीक है, D O P I, डोपाई, डोपाई के नाम से आप याद रख लेना, एग्जाम में आता है ये। तो जो डाटा है, डोपाई मतलब डाटा, डी से डाटा, ओ से ऑर्गेनाइज, पी से प्रेजेंटेशन, ए से एनालिसिस, आई से इंटरप्रिटेशन, और उसके अंदर आपको लिख लेना है। डाटा कलेक्शन कर लिया, जैसे हमने पॉपुलेशन कितने हैं, इंडिविजुअल कितने हैं, उनकी इनकम कितनी है, फिर उसको हमने ऑर्गेनाइज किया सिस्टमेटिक, कि हर किसी का थोड़ा इतना बताते रहेंगे कि डाटा कि भाई उस आदमी का इतना, दूसरे का इतना, तीसरे का इतना, फिर उसको ऑर्गेनाइज करेंगे हम। जैसे सांख्यिकी बात बोलते थे उसमें हिंदी में, उस तरीके से ऑर्गेनाइज करेंगे कि भाई इतने ग्रुप के अंदर इतनी एज, इतने इनकम के अंदर इतने पीपल है, इतने इनकम के इतने अंदर इतने पीपल है, उससे ज़्यादा इनकम के अंदर इतने आदमी हैं, ठीक है। तो फिर उसको ऑर्गेनाइज करेंगे, फिर प्रेजेंटेशन देंगे, फिर एनालिसिस करेंगे उसका, ठीक है, रॉ डाटा का। फिर उसके एनालिसिस करने के बाद हम करेंगे कि भाई एक फैक्ट पे आ जाएंगे कि हमें अपने बिजनेस को या अपनी ऑर्गेनाइजेशन को किस डायरेक्शन में लेके जाना है। तो ये D O P I, D O P I डोपाई, डोपाई से इसको याद रख लेना। उसके बाद कैरेक्टरिस्टिक ऑफ डाटा, ये बताया कि डाटा की जो क्वांटिटेटिव फॉर्म ऑफ स्टैटिकल जो डाटा है उसके बारे में, वो फैक्ट के ऊपर होना चाहिए, फर्जी डाटा नहीं होना चाहिए ना, तो हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो फर्जी डायरेक्शन में चलती रहेगी। झूठी डाटा आया, उसी के बाद पे झूठा डिसीजन लिया और ऑर्गेनाइजेशन को खड्डे में डाल दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, हमने कोई प्रोडक्ट बनाया, हमने अंदाज़ा लगाया कि भाई ये प्रोडक्ट जो है पाँच सौ रुपये का है, ये सेल हो जाएगा पाँच सौ का, पाँच सौ के अंदर में। फिर हमने कोई ऑर्गेनाइजेशन को अपना सर्वे किया, सर्वे फॉल्स आया, फॉल्स के ऊपर हमने जो है अपना खर्चा, डिसीजन, प्रोडक्टिविटी, इतना खर्चा कर दिया उसको बनाने में, सब डिसीजन लिया, प्लांट्स लगाए, सब कुछ लगाए, और फिर लास्ट में जो है अगर हमारी रिक्वायरमेंट के ऊपर जो है कस्टमर नहीं आ रहा है तो फिर वो सब बेकार हो जाएगा, कितना लॉस हो जाएगा हमें। तो data should be accurate and fact के ऊपर, हाँ, एग्रीगेट फैक्ट्स हमको इकट्ठे करने हैं। They should be effective affect to a mark extended by the multiplicity of the causes, ठीक है। तो वो हर एक उसके ऊपर कंट्रोलेबल हो या अनकंट्रोलेबल फैक्ट हो, सर हर किसी के पॉइंट के नज़रिए से देखना है। कुछ फैक्ट ऐसे होते हैं जिनको हम कंट्रोल कर सकते हैं, कुछ फैक्ट ऐसे होते हैं जिनको हम कंट्रोल नहीं कर सकते। For example, should be affect on the market extend by multiplicity of the causes. For example, the social service and observation recorded are affected by the number of the factors.
जैसे कोई हमारा प्रोडक्ट है, मान लिया वो सीजनेबल है, कोई जो है नॉन सीजनेबल है। सीजनेबल समझ तो मान लिया हम कोई जैकेट बनाए, वो सर्दी में ही चलती है, तो सर्दी के हिसाब से कभी सर्दी कभी गर्मी कभी बारिश, तो गर्मियों में वो काम नहीं करेगी। कई टाइप पे हमारा वो जो है कंट्रोलेबल होती है कुछ चीज़ें, कुछ हमारी अनकंट्रोलेबल होती है, ठीक है। जैसे बाढ़ होगी, ये सब चीज़ें होगी, एडवर्स एटमॉस्फेयर हो गए, वो अनकंट्रोलेबल है। तो सब चीज़ों को फैक्ट में रखते हुए उनको जो है अपना डिसीजन लेना, समझ गए। They must be enumerated on the estimated according to the reasonable standard of accuracy. जैसे हम किसी की हाइट नापते हैं, हम अपना जो डाटा इकट्ठा करते हैं वो एक्यूरेट फॉर्म तक होना चाहिए। सपोज हम गेहूं बेच गेहूं या सपोज हम चीनी बेच रहे हैं, तो चीनी हम बेच रहे हैं दस रुपये चालीस रुपये के जी है, चालीस रुपये के जी पर इकतालीस रुपये के जी बेच दिया, कोई चक्कर नहीं, कोई दिक्कत नहीं, इकतालीस कर दिया, साढ़े इकतालीस कर दिया, बयालीस कर दिया, ठीक है। लेकिन जब हम वही जब हम सोना बेचेंगे तो केजी में इकतालीस और बयालीस नहीं होगा, वो एक एक ग्राम की वहाँ पे वैल्यू है, एक एक centimetre point zero zero one gram की भी वैल्यू है। तो कितनी एक्यूरेसी तक आपको उसको जो है इकट्ठा करना, आपको नापना है, वो बता रहे हैं। जैसे हाइट है पॉइंट जीरो वन सेंटीमीटर तक हमने नापा, वो उसकी एक्यूरेसी होगी। लेकिन कई बार दूसरे फैक्टर होते हैं, हम उस एक्यूरेसी तक उस चीज़ को नहीं ले के जा सकते। जैसे हम सैम्पलिंग कर रहे हैं किसी पॉपुलेशन का, हम हमें किसी की हाइट नापनी है तो बार बार हम उसको पॉइंट जीरो जीरो वन तक नहीं लेके जा सकते। मान लिया कुछ चीज़ें होती हैं, हमारा एस्टिमेशन होता है कि भाई हमें अपने जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके लिए डाटा बिल्कुल एक्यूरेट चाहिए, तो उसको उस एक्यूरेसी तक हमें लेना पड़ेगा, नहीं तो हमारे जो डिसीजन है उसके बेस पे वो सब ख़राब हो जाएंगे। तो नेक्स्ट जो है, they must have been collected by systematic manner for a predetermined purpose. जो हमने डाटा कलेक्ट किया है, जो मैं अभी बता रहा था, हमारा जो पर्पज है उसके हिसाब से ही होना चाहिए, उससे बाहर नहीं होना चाहिए। सपोज हम जो है हम डाटा क्या कर रहे हैं, इसी में बताया example example collecting data on price serve no purpose unless known whatever want to collect data on wholesale और रिटेल। हमें किसी का जो है प्राइस के बेस पे हम कोई सर्वे कर रहे हैं, लेकिन वो सर्वे किस पे, जब हमें यही नहीं पता कि हम होलसेल के प्राइस के ऊपर सर्वे करना है रिटेल के प्राइस, होलसेल और रिटेल के प्राइस जो होते हैं अलग अलग होते हैं, तो फिर जो हमारा डाटा है वो भी कितना भी कलेक्ट कर लो वो सब ख़राब हो जाएगा, रॉ डाटा हो जाएगा। तो जो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से डाटा कलेक्ट करना है। They must be place in relation to each other.
They must be place relation to each other. जो हम डाटा इकट्ठा कर रहे हैं वो दूसरे पर्पज़ के लिए भी यूज होना चाहिए। सपोज हम सपोज हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है और वो हमने इतनी मेहनत से इतना पैसा इकट्ठा करके, इतने सेमिनार करके, इतना जो है क्वेश्चनियर करके, सर्वे करके, इतना पैसा खर्च करके हमने कोई डाटा लिया और हमारा कोई सिमिलर दूसरा प्रोडक्ट में वो डाटा यूज नहीं हो सकता, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। वो जो डाटा है इंटरचेंजेबल होना चाहिए मल्टीपर्पज़ के लिए, ताकि हम उसको यूज कर सकें। ठीक है। They must be numerically expressed, यानी कि हम जो है सेंटेंस में उस डाटा को बोले, जैसे ब्यूटी हो गया और इंटेलिजेंट, तो इसको नापने का कोई तरीका नहीं है, तो हम उसको ब्यूटी या जो है इंटेलिजेंट में नहीं है, एज ए सेंटेंस हम उसको नहीं बोल सकते। न्यूमेरिकल होना चाहिए कि भाई फोर पॉइंट वन है, four point one five centimetre, तो ये क्या न्यूमेरिकल डाटा में हमारा एक्सप्रेस करना चाहिए। तो अगर इस तरीके से हम वीडियो बनाएंगे तो यार काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो क्या आप कमेंट करके थोड़ा बताओ कि गहराई से समझाना है या जल्दी जल्दी इसको कंप्लीट करना है। कभी कभी आप अगर बोर हो रहे होंगे तो फिर इसको थोड़ा फास्ट करेंगे, तो इतनी गहराई से मैं इसको समझा नहीं पाऊँगा। तो प्लीज़ यार कमेंट करके बनाए ताकि आगे अगली वाली वीडियो जो है कैसे बनानी है मैं उसी हिसाब से आपका टाइम कंज्यूम ना कर पाऊँ। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वीडियो एक बार बना रहे हैं तो काफ़ी अच्छे से बनाया जाए ताकि आपकी समझ में आ जाए। तो प्लीज़ यार अगर आपको किस हिसाब से वीडियो चाहिए उसी हिसाब से आप प्लीज़ लाइक एंड कमेंट करें। तो टाइप ऑफ स्टैटिक डाटा ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इसमें शॉर्ट नोट में आता है कि आपका स्टैटिकल डाटा के बारे में बताइए, प्राइमरी डाटा क्या होता है, सेकेंडरी डाटा क्या होता है। प्राइमरी डाटा वो डाटा होता है जो डायरेक्ट हम सोर्स से कलेक्ट करते हैं, और सेकेंडरी डाटा वो डाटा होता है जो पहले से डाटा अवेलेबल है जिसको हम जो है यूज करते हैं। सिंपल सी बात है, हम गए, हमने पचास आदमी को से सर्वे किया कि जो है कि मान लिया हमने किसी प्रोडक्ट के ऊपर सर्वे किया तो पचास आदमी के ऊपर हमने सर्वे किया, तो क्योंकि हमने वो डायरेक्ट लिया तो वो हो गया प्राइमरी डाटा। सपोज हमने किसी मैगजीन से, किसी सर्वे से, किसी एजेंसी से डाटा लिया हुआ है जो ऑलरेडी पब्लिश्ड है या अनपब्लिश है, तो उसे पब्लिश डाटा है तो उसी को एज ए यूज कर लिया। जैसे किसी मैगजीन में छपा कि जो है गर्मियों में है नाइन्टी थ्री परसेंट जो है कूलर्स का इस्तेमाल करते हैं। सपोज हमारी कोई कम बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है जो कूलर्स बनाती है, तो नाइन्टी थ्री परसेंट के हिसाब से हम अपना कूलर्स पॉपुलेशन के हिसाब से अपना डिज़ाइन करेंगे, किस टाइप की उनकी रिक्वायरमेंट्स है, आ, वो अलग अलग वैरायटी है, बाहर रखने वाले हैं, अंदर रखने वाले कितने लोग उसको यूज करते हैं। तो ये हो गया सेकेंडरी डाटा। प्राइमरी डाटा से हम सेकेंडरी डाटा सेकेंडरी डाटा को कैसे एज ए बिजनेस पर्पज हम यूज कर सकते हैं, तो इसको आप पढ़ सकते हैं। तो इसको तरीके कई हैं, जो प्राइमरी सोर्स इकट्ठा करने के तरीके हैं, इंटरव्यू ले सकते हैं, सर्वे कर सकते हैं, एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, क्वेश्चनेयर कर सकते हैं। और जो सेकेंडरी डाटा होता है वो वेब बेस हम डाटा कलेक्ट कर सकते हैं, टूल्स हैं उसके, कहीं वेबसाइट से डाटा इकट्ठा कर सकते हैं।
सेकेंडरी डाटा इसमें बताया है, ठीक है। जैसे डाटा रेगुलरली जो कलेक्ट किए जाता है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के, World Bank, Asian Development Bank, international I L O हो गया, यू एन ओ हो गया, गवर्नमेंट एजेंसीज होगी, रिजर्व बैंक हो गया, सेंसस हो गया, कमीशन हो गया, मिनिस्ट्री ऑफ इकोनॉमिक अफेयर हो गया, कॉमर्स मिनिस्ट्री होगी, प्राइवेट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन होगी, ट्रेड एसोसिएशन होगी, इन सब जो है डाटा पब्लिश कर दी रहती है। उस डाटा को अगर हम यूज लेंगे तो सेकेंडरी डाटा हो गया। और प्राइमरी डाटा मैंने बता दिया, डायरेक्टली हम उससे लेते हैं, सोर्स से कलेक्ट करते हैं खुद। और जो ये रिसर्च ऑपरेशन रिसर्च के बेस में जो है ब्लॉक नंबर थ्री में इसके ऊपर एक चैप्टर में पढ़ाया जाएगा आगे, ठीक है। उसके बाद हो गया classification of statistics method, classification of statistics method. तो आ, इसके अंदर जो है थोड़ा सा इसमें से आ सकता है स्टैटिक मेथड के अंदर, इसमें तीन तरीके से बताया गया है, तो तीनों तरीके से मैं आपको बता देना चाहता हूँ। स्टैटिक मेथड जो है आ, मैं यहीं पे डिस्कस कर देता हूँ, आप आगे पढ़ लेना, ठीक है। तो स्टैटिक मेथड को तीन भागों में बांटा गया है, डेस्क्रिप्टिव स्टैटिक्स, इंडक्टिव स्टैटिक्स और स्टैटिक डिसीजन थ्योरी। सबसे पहले डेस्क्रिप्टिव, डेस्क्रिप्टिव्स जो होते हैं उसमें इसमें बताया गया डेस्क्रिप्टिव के अंदर, डेस्क्रिप्टिव के जो है ना प्रोवाइड सिंपल, ये जो है डेस्क्रिप्टिव भाषा में बताना, न्यूमेरिकल नहीं होता है, डेस्क्रिप्शन करना पड़ता है इसका। और इसमें हम जो ना मेजरमेंट करते हैं किसी पॉपुलेशन के अंदर तो उसको डिस्क्रिप्शन डाटा बोलते हैं, ठीक है। तो चलो मैं इसको आगे लेके चलता हूँ, आपको बता देता हूँ। Descriptive, rearranging, grouping, summarize data, obtain information, fact by description के description situation that can made. For example price के अंदर चेंज हो रहा है गेहूं के अंदर, तो ये डिफरेंट चार्ट या ग्राफ से इसको दिखाया जाता है, समराइज किया जाता है। न्यूमेरिकली डाटा नहीं है इतना है जी, तो इसको क्या है डिस्क्रिप्शन फॉर्म में आपको बताया जाता है। तो डिस्क्रिप्टिव स्टैटिक मेथड में जो है कौन कौन से है, the descriptive statistic method include collection, presentation of data, measure of central tendency and dispersion, trends, index number. ये इसकी जो है तरीके हैं जिस तरीके से हम इसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। ये हो गया डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, इसमें ऊपर भी बताया था डाटा कलेक्शन एंड प्रेजेंटेशन इसके अंदर आता है। उसके बाद इंडक्टिव स्टैटिस्टिक्स, इंडक्टिव में क्या है, इंडक्टिव में जो है हम एक वो लिखते हैं कि भाई प्रोबेबिलिटी, कि भाई अंदाज़ा जिसको बोलते हैं कि मान लिया दस में से पाँच परसेंट ऐसा हो सकता है, पाँच परसेंट ऐसा हो सकता है, छः परसेंट ऐसा हो सकता है, सौ में से फिफ्टी परसेंट ऐसा, फोर्टी ऐसा हो सकता है। तो ये एक प्रोबेबिलिटी होती है, अंदाज़ा, तो इसको बोलते हैं इंडक्टिव फॉर्म्स। इसमें जो है कंक्लूजन जो है जनरली, इसमें जो है हम कंक्लूजन पे कैसे आता है, जनरलाइजेशन करते हैं, प्रिडिक्शन करते हैं, अंदाज़ा रखते हैं, एस्टिमेशन करते हैं जो डाटा हमें मिला है उसके बेस पे। तो ठीक है, इसमें जो है वही है इसमें हमने मान लिया कोई सैंपल लिया किसी पॉपुलेशन का, तो जिस एरिया का लेंगे उसको बोल देंगे पैरामीटर, इतने एरिया का, क्योंकि पूरी जनता का हम नहीं ले सकते, किसी पर्टिकुलर एरिया का लेंगे। तो इसको जो हम कह लेंगे स्टेटिक्स कह लेंगे, इस पैरामीटर का सैंपल जहाँ पे लिया स्टेटिक्स होगा, ठीक है। तो नंबर ऑफ the population में भी हमें पता नहीं है कि कितनी नॉन, तो पॉपुलेशन पूरी पॉपुलेशन का ना लेके, क्योंकि उसमें बहुत खर्चा आता है, बहुत पैसे का वेस्टेज होता है, मैन पावर बहुत लगानी पड़ती है, डाटा फिर इकट्ठा करना पड़ता है, तो पूरी यूनिवर्स, पूरे ब्रह्मांड, पूरी यूनिवर्स का या किसी कंट्री का हम डाटा नहीं ले सकते, पर्टिकुलर एक सैंपल लेते हैं, एक पैरामीटर के अंदर से लेते हैं, उसको हम बोलते हैं सैम्पलिंग, ठीक है। उसके आधार पर हम डिसीजन लेते हैं। इंडक्टिव स्टेटिक्स होता है कि ये एक प्रोबेबिलिटी होती है कि हम मान लेते हैं कि इतने एरिया की या इतनी जनता का हमने लिया, उसके बेस पे हम जो है अंदाज़ा लगा के अपना डिसीजन लेते हैं। तो ये क्योंकि ये फैक्ट नहीं है, एक्यूरेट नहीं है, तो ये इसमें प्रोबेबिलिटी है, तो ये इंडक्टिव स्टेटिक्स हो गया, सिंपल सी बात है इसके अंदर। उसके बाद statistical decision theory, statistical decision theory जो है वो स्टेटिकल डाटा के ऊपर हम जो है डिसीजन लेते हैं, ठीक है। इसके ऊपर हम जो है हर एक इंडिविजुअल को जो है डिसीजन लेना पड़ता है अपनी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर। वो जो स्टेटिकल डाटा के ऊपर जो डिसीजन ले सकता है वो हाई भी हो सकता है, उसके अंदर रिस्क और लो भी हो सकता है, जैसे किसी प्रोडक्ट का या किसी शेयर्स का या किसी बिजनेस यूनिट का, ठीक है। तो इसमें जो है कई प्रकार के जो नो जो पहले जो है छोटी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जब डिसीजन लेते हैं वो एक्सपीरियंस के बेस पे ले लेते हैं या नॉलेज के बेस पे ले लेते हैं। उनको पहले से अपना जो छोटा ऑर्गेनाइजेशन है उसके अंदर या छोटी यूनिट है बिजनेस की, तो उसमें पता रहता है कि क्या करना है, क्या नहीं करना, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, सब चीज़ें पता रहता है। लेकिन जब बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होती है तो उसके अंदर जो है डिसीजन लेने के अंदर हाई लो रिस्क बहुत सारी चीज़ों के फैक्टर करते हैं डिसीजन मेकिंग में। तो डिसीजन जो है चार तरीके से इसमें ले जा सकता है, अंडर सर्टेनिटी, अनसर्टेनिटी, ठीक है, और कन्फ्लिक्ट और रिस्क। ये दिखाया है किन किन स्टेट के अंदर हम डिसीजन लेते हैं। सर्टेनिटी है तो डिटर्मिन डिटर्मिनिस्टिक है हमारा कि हाँ कंफर्म है, जब हम बिल्कुल कंफर्म है तो हमारा डिसीजन भी बिल्कुल कंफर्म है। जब रिस्क है तो प्रोबेबिलिटी हो जाती है, अंदाज़ा हो जाता है कि भाई इतना परसेंट रिस्क है, भाई इतना हो सकता है तो इतना हो जाएगा। जब लेकिन हमारा डिसीजन अनसर्टेनिटी के अंदर आता है, हमें कुछ पता नहीं कि आगे क्या होने वाला है, तो अननोन रहती है हमारी वो भी कंसिक्वेंस भी, ठीक है। जब कन्फ्लिक्ट कन्फ्लिक्ट मतलब जब मिक्सअप होता है, सर्टेनिटी भी है अनसर्टेनिटी भी है, तो इन्फ्लुएंस कर दिया जाता है किसी कंपोनेंट का, अपोनेंट के द्वारा, किसी पर्टिकुलर फैक्टर के द्वारा। तो ये हो गया स्टेटिकल डिसीजन थ्योरी। तो आशा करता हूँ ये जो है छोटा आ सकता है, तीनों में से कोई छोट नोट आ सकता है इसके ऊपर, ठीक है। तो model of the operation research अगली यूनिटों में बताया जाएगा। अब इसके पर्पज के बारे में बात करते हैं। पर्पज, अब आप धीरे धीरे इसके ऊपर हम चलते जाएंगे।
Descriptive model. तो पर्पज में जैसे a model representation is a system which run represent specific part of the reality, ठीक है। इसमें आप थोड़ा सा पढ़ लेना है, इसके अंदर बताया गया है, इसमें पर्पज के अंदर जो है इसमें चार मॉडल बताए गए हैं। इन चार मॉडल को मैं बताता हूँ तो आ, ये आ जाता है descriptive model, explanatory model, predictive predictive model और प्रोस्पेक्टिव मॉडल, नॉर्मेटिव मॉडल। तो मैं आपको इसको सिंपल भाषा में समझाता हूँ। डिस्क्रिप्टिव मॉडल वो होता है जिसमें हम सिर्फ डिस्क्रिप्शन देते हैं, एज ए वर्ड में देते हैं, ठीक है। तो ये हो गया descriptive model. Descriptive describe the behaviour of the system in a certain information के ऊपर, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव हो गया वो, सिंपल इतना ही लिखना, उसमें दो चार वर्ड आगे पीछे लिख देना, ठीक है। तो एक्सप्लेनेटरी जिसमें हम एक्सप्लेनेशन देते हैं, व्याख्या करते हैं, एक्सप्लेनेटरी सिस्टम, ठीक है। Relationship between the various component के ऊपर अलग अलग उसके ऊपर जो है एक्सप्लेनेशन देते हैं। जैसे relationship factor, wage, promotion policy, education level, ये सब क्या है, इनके ऊपर एक्सप्लेन करते हैं, आपस में इंटरलिंक रहते हैं। प्रेडिक्टिव मॉडल, प्रेडिक्टिव मतलब अंदाजा ही लगा सकते हो सिस्टम के ऊपर, ठीक है, फ्यूचर का बेस्ड डाटा के ऊपर। For example the model is built to predict stock price. Stock price को कौन बता सकता है कि कितना होगा, तो क्या प्रेडिक्टिव मॉडल हो गया, अंदाजा। अब हो गया prospective normative model. Prospective model जो होता है कंप्लीट कंपेरिजन करता है अल्टरनेटिव सॉल्यूशन का, प्रोस्पेक्टिव सिलेक्शन करता है बेस्ट अल्टरनेटिव का। मान लीजिए हम जो है दो डिसीजन लेते हैं, अगर ऐसा करने से तो है भाई इतना हो रहा है और दूसरा काम करते हैं तो उससे जो है इतना फ़ायदा है इतना नुकसान हो रहा है, तो कौन सा डिसीजन लेना है। तो ये आ गया प्रोस्पेक्टिव या नॉर्मेटिव मॉडल्स के अंदर। तो आशा करता हूँ चारों मॉडल आपको समझ में आ गए होंगे। डिस्क्रिप्टिव जिसमें डिस्क्रिप्शन होता है किसी सिस्टम का, एक्सप्लेनेटरी जिसमें एक्सप्लेनेशन होता है वेरियस कंपोनेंट के ऊपर, प्रोडक्टिव और प्रेडिक्टिव, प्रेडिक्टिव जो है प्रेडिक्शन होती है, अंदाज़ा होता है उसमें भी, ठीक है, जैसे शेयर के प्राइस अप डाउन चलते रहते हैं। पर्सपेक्टिव या नॉर्मेटिव हो गया, ठीक है, कंपैरिजन होता है अल्टरनेटिव सॉल्यूशंस के अंदर। तो अब हो गया, इसमें जो शॉर्ट नोट आता है डिग्री ऑफ, दो चीज़ों में आता है, degree of certainty and degree of abstraction. Abstraction मतलब सार या संक्षेप बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। तो इसमें जो है क्लासिफिकेशन दिया है डिग्री ऑफ एब्स्ट्रैक्शन का। अगर फिजिकल मॉडल है, मॉडल कितने हैं, फिजिकल, ज्योग्राफी, फिजिकल हो गया, ग्राफिक हो गया, सिमेटिक हो गया, एलोंग एलोंग हो गया, मैथमेटिकल हो गया, तो लिस्ट एब्स्ट्रैक्शन से मोस्ट एब्स्ट्रैक्ट की ओर जा रहा है, ठीक है। तो ये इसको यहाँ से यहाँ तक याद रखना है, डिग्री ऑफ एब्स्ट्रैक्शन आएगा, इसको लिख दोगे ना ऐसे बना के तो भी आपको पूरे मार्क आ जाएंगे। आप फिजिकल के बारे में बताए गए, ठीक है, हर एक के बारे में इसमें अलग अलग बताया है। थ्री फिजिकल क्या होता है, जो दिखाई देता है सामने। Reduce to size scale up to the physical model. These model include the planning, map, plant का, हम कोई फैक्ट्री है, प्लांट्स है, उसका लेआउट्स, उसके प्लास्टिक मॉडल्स, एयरप्लेन, बॉडी पार्ट्स उसके, जो सब कुछ हमें सामने से दिखाई देती है, ऐसी ऐसी चीज़ें। Build describe but can not be manipulate and use for the predictions के लिए यूज नहीं किया जा सकता, अंदाजे के लिए यूज नहीं किया जा सकता, उनको अंदर कोई चेंजमेंट नहीं किया जाता। थ्री डायमेंशन मॉडल होता है, थ्री डायमेंशन मतलब सामने दिखाई देता है वो। तो ये हो गया फिजिकल, फिजिकल मतलब सामने से देखना, कोई एग्जामिनरी चीज़ नहीं है, फिजिकल मॉडल हो गया। उसके बाद जो हो गया अगला graphic model. Graphic model graphical representations के द्वारा हम उसको दिखा सकते हैं, चार्ट हो गया, डायग्राम हो गया, ठीक है। उसके बाद आ गया इसी के अंदर एक और मॉडल है schematic model. Schematic model sequence of activity during the completing process of product is example of schematic model. Schematic diagram वगैरह से दिखाते हैं इसके अंदर, ठीक है। कंप्यूटर्स या कोई ऐसा डायग्राम सीमेटिक डिस्क्रिप्शन के अंदर रहते हैं, ठीक है। तीसरा टाइप का एनालॉग डायग्राम, एनालॉग मॉडल हो गया, problem situation closely associated with ionic models, ठीक है। तो इसमें जो है एनालॉग एक डिजिटल डिजिटल होता है, एक एनालॉग होता है। एनालॉग मतलब पुराने तरीके से वही होता है, सेम टू सेम, जैसे चिल्ड्रंस के टॉय हो गए, मॉडल रेल रोड्स हो गए, तो ये क्या है, एनालॉग्स है, ठीक है। उसके बाद मैथमेटिकल्स या symbolic representation of the system, reality से मैथमेटिकल सिंबल सिंबल्स के द्वारा रिलेशनशिप की जाती है और उनको दिखाया जाता है, मैथमेटिकल लॉ के द्वारा मैनिपुलेट किया जाता है, चेंजमेंट किया जाता है। ऑब्जेक्ट हो गया, ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, इनपुट्स हो गया, इंटरलिंकेज हो गया किन्हीं दो चीज़ों के बीच में, तो ये सब मैथमेटिकल तरीके से दिखाया जाता है। तो ये हो गया degree degree of abstraction, physical, graphic, schematic और मैथमेटिक्स। तो सबसे फिजिकल में सबसे कम एब्स्ट्रैक्ट होता है और जो मैथमेटिकल में सबसे मोस्ट एब्स्ट्रैक्ट होता है, सार। तो डिग्री ऑफ अनसर्टेनिटी के अंदर दो डिग्रियां हैं, आगे आपको बताऊंगा इसमें। डिग्री ऑफ अनसर्टेनिटी के अंदर दो डिग्री कैसे हैं। Degree of assumed certainty under the classification of this model divide into the ये है, ये ध्यान रखने वाली बात है आगे, डिटर्मिनिस्टिक और प्रोबेबिलिस्टिक मॉडल। डिटर्मिनिस्टिक वो होता है जिसको डिटरमाइन किया जाता है, कंफर्म होते हैं, सर्टेनिटी हंड्रेड परसेंट ऐसा होगा तो ऐसा होगा, डिटर्मिनिस्टिक। और प्रोबेबिलिस्टिक मॉडल वो होता है जिसके अंदर जो है अंदाज़ा लगाया जाता है, प्रोबेबिलिटी होती है, प्रायिकता होती है हिंदी में जिसको बोलते हैं, कि भाई चांसेस है कि हमने ऊपर सिक्का उछाला, हेड भी आ सकता है, टेल भी आ सकता है, हेड फिफ्टी परसेंट आ सकता है, टेल फिफ्टी परसेंट आ सकता है, तो ये क्या आएगी, इसकी प्रोबेबिलिटी होगी। तो ये होगी डिग्री ऑफ अनसर्टेनिटी में डिटर्मिनिस्टिक एंड प्रोबेबिलिस्टिक। उसके बाद ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है स्पेसिफिक बिहेवियर कैरेक्टरिस्टिक, लेकिन आपको इसको याद कर लेना है एज ए चार्ट्स। जो स्पेसिफिक बिहेवियर कैरेक्टरिस्टिक्स मॉडल है वो दो भागों में बांटा जा सकता है, एब्स्ट्रैक्ट एंड फिजिकल। फिजिकल और एब्स्ट्रैक्ट दोनों को डायनेमिक और स्टैटिक, डायनेमिक और स्टैटिक में चेंज किया जा सकता है। फिर जो डायनेमिक है उसको लीनियर और नॉन लीनियर, लीनियर और नॉन लीनियर में, यहाँ तक आपको बस ये याद कर लेना, नीचे का इतना ज़रूरत नहीं है। तो ठीक है, आगे चलते हैं।
मैं आशा करूंगा कि जो आपका टाइम ज़्यादा उस चीज़ पे कंज्यूम मत करो जो चीज़ ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, ज़्यादा रिलीवेंस नहीं है, आप उसमें अपनी एनर्जी ज़्यादा वेस्ट ना करो, एग्ज़ाम नज़दीक है। तो मैं कोशिश करूँगा कि आपको जो है इम्पोर्टेंट चीज़ों को आगे बढ़ाते हुए आगे बढ़ाऊँ। कुछ चीज़ें ऐसी होती है आपको ज़्यादा समझाने के बाद भी ना आए, मेरी समझ में भी ना आए, तो आगे उसको स्किप करना पड़ेगा। वो सिंपल मॉडल था, आप इसको थोड़ा नीचे तक कर सकते हैं, लेकिन यहाँ तक जो है वो एज ए आपको याद होना चाहिए। तो इसके बाद लीनियर मेथड्स। लीनियर मेथड दो तरीके के मेथड होते हैं, लीनियर मेथड और non linear method. Linear method वो मेथड होता है जिसमें सिर्फ एक वेरिएबल होता है। इसमें एग्जाम्पल दिया होगा जैसे z is equal to five plus three, या तो ये लीनियर है, लीनियर मॉडल। लीनियर मॉडल क्योंकि है बिल्कुल सीधा है, पाँच प्लस तीन कितने हो जाएंगे, आठ हो जाएंगे। या x z is equal to five plus x कर सकते हैं, तो ये दो वेरिएबल है जो आपस में एक दूसरे पर डिपेंड हो जाएंगे। लेकिन जब इसमें x square plus three x plus y square हो गया, स्क्वायर हो गया, दो टर्म दो घात में चला गया, स्क्वायर में चला गया, क्यूब में चला गया, तो उसमें जो है वेरिएबल चेंज हो जाते हैं। तो इसमें अगर हम x की वैल्यू में थोड़ा सा भी चेंज करेंगे तो z की वैल्यू में ज़्यादा चेंज आ जाएगा। तो ये लीनियर नहीं है। लीनियर ये ऐसा होता है, मान लिया हमने इसमें एक बढ़ाया तो इसमें भी एक बढ़ेगा, इसमें z में तीन बढ़ाया तो इधर भी तीन बढ़ेगा, तो ये लीनियर हो गया। लेकिन इसमें अगर थोड़ा सा चेंजमेंट करते हैं, x में दो का चेंजमेंट करते हैं तो दो का स्क्वायर चार हो जाता है, चार की मल्टीप्लाई पाँच के साथ करेंगे तो बीस हो जाता है, तो z की वैल्यू में ज़्यादा चेंज हो जाता है। तो इस एग्जाम्पल से आप समझ गए कि लीनियर मॉडल्स क्या होता है, नॉन लीनियर मॉडल क्या होता है, non linear model. Linear model में उसकी अनुपात में बढ़ता है और नॉन लीनियर मॉडल में उसके अनुपात में नहीं बढ़ता है, ठीक है। उसके बाद प्रोसीजर और method of solution, procedure of solution, procedure of solution में ये आपको थोड़ा सा इसमें देखना है, ये इम्पोर्टेंट है यहाँ पे प्रोसीजर ऑफ सॉल्यूशन में। इसमें आपको थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, जो हमने पर्पज पढ़े थे अभी तक, डिग्री ऑफ सर्टेनिटी के अंदर पढ़ा था ना, deterministic, probabilistic, certainty, risk, uncertainty, इतना पढ़ा था ना। उसके बाद बिहेवियर के अंदर मैंने पढ़ा था, बोला था स्टैटिक, डायनेमिक, लीनियर और नॉन लीनियर पढ़ लेना, हो गया। उसके बाद प्रोसीजर ऑफ सॉल्यूशन, सॉल्यूशन के अंदर एनालिटिक एंड स्टिमुलेशन वाला पढ़ा था, प्रोसीजर ऑफ सॉल्यूशन। अच्छा अभी ये आएगा, मैं बताऊंगा इसका प्रोसीजर ऑफ सॉल्यूशन के अंदर। और पर्पज में डिस्क्रिप्टिव हमने पढ़ा लिया, जिसमें डिस्क्रिप्शन होता है, एक्सप्लेनेटरी जिसके अंदर एक्सप्लेनेशन देते हैं, प्रेडिक्टिव जिसके अंदर प्रेडिक्शन होता है कि अंदाज़ा होता है कि इतना हो जाएगा, प्रोस्पेक्टिव जो होता है, प्रोस्पेक्टिव के अंदर हमने बताया था क्या, प्रोस्पेक्शन होता है, कंपैरिजन होता है दो चीज़ों के अंदर, और कि ऐसा करने से ऐसा हो जाएगा, ऐसा करने से ऐसा हो जाएगा। तो बेस्ट जो हमारा कोर्स ऑफ एक्शन है उसको हम चूज करते हैं। तो ये था, तो ये पढ़ लेते हैं अभी प्रोसीजर ऑफ Solution, तो use to derive the solution of mathematical model. इसको दो भागों में बांटा जा सकता है, एनालिटिक मॉडल और सिमुलेशन मॉडल। एनालिटिकल मॉडल जो होता है वो जो है एनालिटिकल टेक्निक उसके अंदर यूज की जाती है। एनालिटिक टेक्निकल जो होता है जैसे P R T and C P M, linear उसी अनुपात में बढ़ता है। Programming models, game theory model, inventory and control models, ये जो हो गए कौन से होते हैं, ये हो गए एनालिटिक मॉडल। और जो सिमुलेशन मॉडल के अंदर जो टेक्निक होती है वो कंप्यूटर की सहायता से भी कर सकते हैं, मैनुअल भी कर सकते हैं रियल लाइफ सिस्टम के अंदर, ठीक है। तो इसके अंदर जो टेक्निक यूज होती है वो कौन सी है, डिफ, ठीक है। तो वो अलग अलग टेक्निक्स यूज होती हैं। तो आप प्रोसीजर ऑफ सॉल्यूशन के अंदर एंड किन दो भागों में बांटा जाता है, एनालिटिक एंड सिमुलेशन, ठीक है। तो वेरियस स्टैटिकल टेक्निक है। अब मैं आपको बताऊंगा, यहाँ तक तो हो गया। अब ये है, अगर आपके ऊपर क्वेश्चन आ जाता है वेरियस डिफरेंट टाइप की जो है स्टिमुलेशन टेक्निक के बारे में बताइए या दो टेक्निक, ऐसा आ सकता है, लेकिन अभी तक तो ऐसा देखा नहीं गया है ये। फिर भी आप इसको करना मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, इसके बारे में आप बताना देता चा, चाहता हूँ मैं। ये वो सांख्यिकी वाला है जब हम रॉ डाटा कलेक्ट करते हैं। जैसे सिंपल भाषा में आपको बताता हूँ, आपने पहले टेंथ ट्वेल्थ में भी किया होगा, हम जो है डाटा कलेक्ट करते हैं, फिर उसको जो है लाइनें खींच के फिर असेंबल करते हैं, टेन से जीरो से टेन के बीच में, टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से थर्टी, थर्टी से फोर्टी के बीच में, फिर कितना उसके अंदर जो है स्टेटिक्स आ रहे हैं, फिर उसको असेंबल करते हैं। तो उसको तीन भागों में हम डिवाइड कर सकते हैं, मीन, मेडन और मोड। तो अब मैं सिंपल भाषा में बताऊंगा मीन, आप समझना। मीन का मतलब औसत। मान लिया हमने दस चीज़ें ली, उनकी वैल्यू है पाँच, सात, दस, पंद्रह, बीस, ऐसे करके दस चीज़ें, दस को जोड़ दिया, फिर दस से उसको जब डिवाइड करेंगे जो एवरेज आएगा वो हो गया मीन, ठीक है। उसके बाद मेडन के बारे में मैं बताता हूँ। मेडन क्या है? मेडन मेडन वो चीज़ है, मान लिया हमारा हमें कोई ग्यारह संख्याएँ दी, बढ़ते हुए क्रम में उनको हमने लिख दिया। मान लिया ग्यारह संख्याएं ऐसे दी, दो, आठ, नौ, पाँच, सात, पंद्रह, बीस, इक्कीस, तो हम उनको बढ़ते हुए क्रम में लिख देंगे। लिखने के बाद में क्योंकि वो ग्यारह संख्याएं हैं तो पाँच लेफ्ट साइड से छोड़ दो, पाँच राइट साइड से छोड़ दो, बीच में जो अंक हो गया वो क्या हो गया, मेडिन, मेडि मेडियन हो गया, मेडियन हो गया ना, तो उसको बोलेंगे। अब तीसरी बात, दूसरी बात बताता हूँ। कई बार जब संख्या अभी तो ग्यारह थी इसलिए बीच की संख्या हमने निकाल लिया, पाँच लेफ्ट छोड़ दिया, पाँच राइट छोड़ दिया, मान लिया वो दस है तो फिर कैसे करेंगे आप, सम संख्याएं होंगी तो उसमें हमें अपना मेडियन कैसे निकालना पड़ेगा। तो चार इधर से छोड़ देंगे, चार इधर से छोड़ देंगे, तो आठ चली गई संख्या, बीच की दो बच गई। उन बीच की दो संख्याओं को जोड़ करेंगे, मान लिया बीच की संख्या है एक है छः, एक है छः एक है चार, तो दोनों को जोड़ किया तो दस हो गया, दस को फिर दो से डिवाइड किया तो पाँच, तो मैडन कितना आ गया उसका, पाँच आ गया। उसके बाद आ गया मोड। मोड क्या होता है? हाँ, मोड वो चीज़ें होती है जो सबसे ज़्यादा हो बार कोई रिपीट हो रही है संख्या। जैसे हमारी कोई मान लिया सू, सू, शूज की दुकान है, तो मैक्सिमम कौन सा शूज हम जो है बेचते हैं, जो एवरेज लोगों का जो पैर होता है वो हो गया, कई बार छः नंबर भी बिकता है, सात भी बिकता है, आठ भी बिकता है, नौ भी बिकता है, दस। लेकिन दस तो हर किसी का नहीं होता ना। अब मैं दस नंबर का लेके बैठ गया अपनी दुकान पे तो कौन आएगा, सब ऐसे ही जाएंगे। तो उसको क्या है, अपना एक मोड निकालना पड़ेगा। मोड निकाल लिया, उसको पता चल गया कि आठ नंबर का सबसे ज़्यादा मैक्सिमम बिकता है, तो वो आठ नंबर का पाँच सौ सूज लेके आएगा, है ना। तो ये हो गया मोड। तो इसमें एक डिसीजन एज ए बिजनेस हमें डिसीजन लेने में आसानी होती है। तो ये हो गया मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी के थ्रू हम अपना डिसीजन ले सकते हैं। इसमें तीन तरीके हैं, वो तीनों मैंने आपको समझा दिया। अब मेजरमेंट ऑफ डिस्पर्शन, अब ये बहुत हार्ड लैंग्वेज में यहाँ पे समझा लिखा हुआ है, उसको मैं आपको सिंपल भाषा में समझाता हूँ। मेजरमेंट ऑफ डिस्पर्शन को, डिस्पर्शन मतलब बिखराव। बिखराव किसी चीज़ का आप आप समझ सकते हैं। मान लिया हम दो चीज़ों के बारे में बात करते हैं बिखराव के बारे में। एक चीज़ ये है, हम हम जो है अब मान लिया हमारी कोई बुक स्टॉल की दुकान है, हम जो है एक अपनी बुक बेचते हैं, तो उनका बिखराव मान लिया दस, एक क्लास से लेकर दस क्लास तक के बीच में हम बेचते हैं, तो बिखराव कितना हो गया दस। लेकिन हम बुक बेचते हैं सिर्फ भाई इंजीनियरिंग के स्टूडेंट को जो बीटेक करते हैं, तो हमारा बिखराव क्या हो गया, सिर्फ एक हो गया। तीन साल के लिए सिर्फ हम बीटेक उसको बेच रहे हैं, तो हमारी उसकी पीक जो है हाई होगी। तो डिस्पर्शन हमारा बिल्कुल एक्यूरेट नैरो है और डिस्पर्शन हमारा बहुत ज़्यादा है। तो ये हो गया मेजरमेंट ऑफ डिस्पर्शन। तो इसमें ये आता नहीं है, आपको इतना टेंशन लेने वाली ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको इतना पता होना चाहिए जो मैंने बताया आज सिंपल। उसके बाद कोरिलेशन एंड रिग्रेशन एनालिसिस ये आ जाता है शॉर्ट नोट में, को, को, कोरिलेशन एंड रिग्रेशन एनालिसिस। इसको मैं सिंपल भाषा में आपको बताना चाहूँगा। जो कोरिलेशन का मतलब है एक दूसरे से एसोसिएटेड होना, ठीक है। कोरिलेशन मतलब एक दूसरे से एसोसिएटेड होना, उसका उसके साथ कोरिलेशन है, उसका उसके साथ कोरिलेशन है, यानी कि एक चीज़ जो है दूसरे के साथ डिपेंड हो जाना, एसोसिएशन हो जाना, लीनियर एसोसिएशन हो जाना। मान लिया दो वेरिएबल्स हैं, वो आपस में क्या हो गए, लीनियर कोरिलेट है, इस ये बढ़ रहा है तो वो भी बढ़ रहा है, ये घट रहा है तो उसी अनुपात में वो घट रहा है, तो ये हो गया कोरिलेशन। और रिग्रेशन एनालिसिस वो होता है सेम इसी के जैसा होता है, लेकिन इसमें जो वेरिएबल्स होते हैं वो ज़्यादा होते हैं। वेरिएबल्स आप ज़्यादा समझ समझोगे। मान लिया सेल्स बढ़ा रहे हैं, पहले वाले में क्या था, मान लिया सेल्स बढ़ा रहे हैं तो उसी हिसाब से हमें अपना प्रोडक्शन बढ़ा रहे हैं।
लेकिन रिग्रेशन एनालिसिस के बारे में आपको बता देना चाहता हूँ, इसमें ज़्यादा दो से ज़्यादा फैक्टर डिपेंड करते हैं। जब ऐसे दो से ज़्यादा फैक्टर डिपेंड करते हैं तो उस एनालिसिस को बोलेंगे रिग्रेशन एनालिसिस। इसमें दिया होगा जैसे for example sales affected by advertisement, advertisement से प्रभावित होती है, बजट से प्रभावित होती है, मीडिया के प्लान से प्रभावित होती है, content of the distribution network से, host of the other variable से। तो बहुत सारे कैजुअल रिलेशनशिप इसके ऊपर प्रभावी हो गए, मोर देन टू वेरिएबल्स हो गए। तो ऐसे टेक्निक को मेजर करना, उसके ऊपर डिसीजन लेने वाला थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, तो इसको बोलते हैं multiple regression analysis, discrimination analysis और फैक्टर एनालिसिस। ऐसे तीन टाइप के एनालिसिस इसके अंदर होते हैं। तो एनालिसिस क्या होता है, जब दो से ज़्यादा वेरिएबल्स के ऊपर कोई हमारा डिसीजन अफेक्टेड हो जाता है और एक दूसरे से एसोसिएटेड हो जाता है तो उसको बोलेंगे रिग्रेशन एनालिसिस। तो आप समझ गए होंगे कोरिलेशन और रिग्रेशन एनालिसिस। इसकी भाषा बहुत थोड़ी डिफिकल्ट है, उसको मैंने सिंपल में आपको बताया है। तो टाइम एंड सीरीज एनालिसिस के ऊपर आ जाता है, इसके बारे में थोड़ा देख लेना, वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, ठीक है। और इंडेक्स इंडेक्स भी सिंपल है, इसमें बताया इंडेक्स के ऊपर। Index number is related that the use to represent the net result in the change of the group relation to the variable that have sum over a period of time. मान लिया अब ये इसमें दिया है कि उन्नीस सौ पचहत्तर में जो है और उन्नीस सौ पचहत्तर में और पिचासी में जो है सौ की बजाय सौ मान लिया पाँच परसेंट बढ़ गया है, तो इंडेक्स कितना बढ़ गया, पाँच परसेंट, ठीक है। पहले सौ था तो एक सौ पाँच हो गया दस साल के अंदर, तो ये हो गया index number. Sampling and statistical reference. Sampling आपको पता ही है, कुछ पर्टिकुलर पॉपुलेशन या पर्टिकुलर एरिया में से हमने कुछ पर्टिकुलर उसको सैंपल लेके उसका जो है एनालिसिस किया उसके ऊपर, तो हो गया सैम्पलिंग। रैंडम सैम्पलिंग किसी भी, ये नहीं कि हमने एक ही जगह ले लिया, रैंडम सैम्पलिंग कर दिया, कभी इस एरिया से, कभी उस एरिया से, कभी उस एरिया से, तो रैंडमली छोड़ छोड़ के छोड़ छोड़ के सैम्पलिंग को बोलते हैं random sampling. Non random sampling को बोलते हैं these scheme driving the element from the population based on the choice of the population or sector. Non random, non random जो छोड़ छोड़ के कहीं से भी ले सकते थे, अब उसको नॉन रैंडम कर दिया। हमें जिस पर्टिकुलर कम्युनिटी या जिस पर्टिकुलर एज ग्रुप या किसी हिसाब के लोगों को हमें टारगेट करना है अपने प्रोडक्ट के हिसाब से, सो हम उसी टाइप के लोगों से अपना जो है अपना सैम्पलिंग करेंगे, तो ये होगी non random sampling scheme. Suppose हमें फेयर एंड लवली भेजना है, तो फेयर एंड लवली के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें लेडीज लोगों से अपना एनालिसिस कराना पड़ेगा, उनसे सर्वे करना पड़ेगा, कोई फीमेल आइटम्स है, कोई फीमेल ड्रेसेस हैं, तो उसी टाइप की सैम्पलिंग करनी पड़ेगी, तो उसको बोलेंगे non non random sampling. Advantage of quantitative approach to the management. हाँ तो भाई ये कंपेरिजन, तो इसके अंदर जो है आ सकता है थोड़ा बहुत, आप इसको देख सकते हैं। मैनेजमेंट एंड क्वांटिटेटिव अप्रोच ये आगे आएगा, ये बोला है इसमें ब्लॉक थ्री आगे इसको पढ़ाया जाएगा। तो अभी इसमें बताया कि डेफिनेटनेस होना चाहिए, जो हम डाटा लेते हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट होना चाहिए, हम बिल्कुल बोल सके कि इतना है तो इतना है। नाइनटीन सेवेंटी वन में जैसे है, अगर thirty point thirty six percent जो है एजुकेटेड लोग थे तो थे, लिटरेसी रेट इतना था नाइनटीन सेवेंटी वन में थे, अभी जो है वो बढ़ता जा रहा है। तो ये है कि एक्यूरेसी, डेफ डेफिनेटनेस होना चाहिए अपने डाटा में, कंसीडरे कंडेंसेशन होना चाहिए, जो डाटा हमने बहुत मात्रा में इकट्ठा किया उसको जो है पर्टिकुलर असेंबल करके जो है जिस डाटा से को रिप्रेजेंट करना उस तरीके से उसको रिप्रेजेंट करना, वो हो गया कंडेंसेशन। कंपैरिजन, कंपैरिजन कर सकते हैं, ठीक है, बिटवीन टू लेवल्स के बीच में। According to the finding the object static and enable comparison between past and present result. भाई नाइनटीन सेवेंटी वन में इतना था तो नाइनटीन सेवेंटी फाइव में इतना हो गया, एट्टी वन में इतना हो गया, तो दोनों के बीच में हम कंपैरिजन कर सकते हैं। उसके फॉर्मुलेशन ऑफ पॉलिसीज, उसी की बेस पे हम फॉर्मुलेशन ऑफ पॉलिसीज कर सकते हैं। लोगों का जीवन कैसे अप करना, मान लिया सेंसस किया तो गवर्नमेंट के पास पता चल जाता है, डाटा आ जाता है कि गरीबी से लोगों को बाहर कैसे निकालना है, लोगों को घर कैसे देना है, रोज़गार कैसे देना है, एजुकेशन का स्टैंडर्ड कैसे चेंज करना है, एजुकेशन में और क्या रिक्वायरमेंट है, उसी के हिसाब से वो पॉलिसी का फॉर्मेशन करती है। फॉर्मुलेशन एंड टेस्टिंग हिपोथेसिस, फिर उसको जो हम पॉलिसी फॉर्मेशन करते हैं, फिर उसके ऊपर हम अपना प्रोजेक्ट रिसर्च करते हैं कि उसके कुछ बेनिफिट हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। कुछ पहले छोटे पार्ट्स पे करते हैं, फिर बड़े पार्ट्स पे करते हैं। प्रेडिक्शन, अंदाज़ा लगाते हैं जो हमने कि जो हम पॉलिसी अगर ऐसे असेंबल करेंगे, ऐसे बनाएंगे कि लोगों को इस तरीके से रोज़गार से बाहर रोज़गार देंगे तो क्या इस तरीके से अगर ऋण दे के लोगों को जो है आगे दे के बाहर किया जा सकता है, उसको आगे बढ़ाया जा सकता है, महंगाई को कम किया जा सकता है। इस तरीके से बहुत सारे डिसीजन जो गवर्नमेंट लेती है उसके ऊपर वो प्रेडिक्शन लेती है। प्रेडिक्शन अंदाज़ा ही होता है एक आगे की फ्यूचर पॉलिसीज़ के ऊपर। तो उसके बाद इसमें एक शॉर्ट नोट आता है। तो वीडियो काफ़ी लंबा होता जा रहा है, लेकिन क्या करें, थोड़ा सा ये आने वाले क्वेश्चन है और इसको थोड़ा ब्रीफ में मैं चाहता हूँ आपको बता दूँ, फिर ख़त्म हो जाएगा। इसको आप थोड़ा सा ध्यान से सुनना। इसमें क्या है, quantitative techniques in business and managements, किस तरीके से जो हम ये टेक्निक है अपने बिजनेस और मैनेजमेंट के अंदर यूटिलाइज करते हैं, मार्केटिंग के अंदर कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं, मैं एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा। तो analysis of market research information, research करते हैं मार्केट में तो हमारा प्रोडक्ट किस तरीके से का होगा तो किस तरीके से उस, लोग उसको लेंगे, ठीक है। Record build to the maintaining the extensive market, हमें एक रिकॉर्ड बनाना पड़ता है और मेंटेन करना पड़ता है मार्केट को।
सेल्स फोरकास्टिंग, अंदाज़ा लगाते कि हमारी इतनी सेल्स जो है लोगों के बीच में हो जाएगी। प्रोडक्शन में हमें क्या करना पड़ता है, प्रोडक्शन में उसी हिसाब से प्लानिंग करना पड़ता है, कंट्रोल करना पड़ता है, एनालिसिस करना पड़ता है। मान लिया हमारी सेल्स ज़्यादा होने वाली तो हमें ज़्यादा प्रोडक्शन करना पड़ेगा, फिर उसी हिसाब से अपने प्रोडक्शन का हर एक चीज़ को डिजाइन करना पड़ेगा, अपनी मशीन की परफॉर्मेंस को बढ़ाना पड़ेगा, अपनी क्वालिटी की रिक्वायरमेंट को चेंज करना पड़ेगा, क्वालिटी अच्छी है कि नहीं है, क्वालिटी और अच्छी चाहिए तो और अच्छी करनी पड़ेगी। इन्वेंट्री कंट्रोल मेजरमेंट, अब मान लिया हमें जो है पचास हज़ार fair and lovely beauty products बनाने हैं, फेयर एंड लवली बता रहा हूँ, तो उसी हिसाब से हमें उसकी रॉ इन्वेंट्री मैनेजमेंट करना पड़ेगा, मंगानी पड़ेगी। ये थोड़ा कि पहले हम बीस बना रहे थे अभी पचास बनाना पड़ेगा तो इतनी इन्वेंट्री से काम चल जाएगा, तो उसको थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा। उसके बाद finance accounting and investment, finance section के अंदर कैसे फाइनेंस की फोरकास्ट करनी पड़ेगी, बजट का चेंजमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि हमने अपना प्रोडक्शन बढ़ाया तो उसके लिए बजट भी आगे चाहिए। फिर इन्वेस्टमेंट के डिसीजंस लेने पड़ेंगे, लोगों से पैसा बाहर से इन्वेस्ट करवाना पड़ेगा या कहाँ से हमें बैंक से कांटेक्ट करना है या कैसे करना है। सिक्योरिटीज़ का सिलेक्शन करना पड़ेगा, किस टाइप की सिक्योरिटी हम इशू करें लोगों को, ताकि बॉन्ड्स इशू करें, शेयर इशू करें, ताकि जो है हमारी कंपनीज को जो है मिले, फंड्स मिले। ऑडिटिंग के फंक्शंस को संभालना पड़ेगा। क्रेडिट पॉलिसी, उधार की जो हमारी पॉलिसी है उसमें कितना रिस्क है, कैसे उसको मेंटेन करना पड़ेगा। पर्सनल पर्सनल के अंदर आता है एच आर एम वाली रिलेटेड एक्टिविटीज़, लेबर्स हमारी कितनी चाहिए, हमें कितना जो है रेट और बढ़ाना पड़ेगा, एम्प्लॉयमेंट किस तरीके का रहेगा, परफॉर्मेंस अप्राइजल, उनको रिवार्ड्स किस तरीके से देना है अपने एम्प्लॉय को, उनका वेज रेट क्या होगा, उनको इंसेंटिव किस तरीके से देना है, ये पर्सनल के अंदर आता है। उसी हिसाब से हमें प्लान करना पड़ेगा अपनी सेल्स एंड उसी हिसाब से हमें डिसीजन लेना पड़ेगा। इकोनॉमिक्स के अंदर कैसे जो है क्वांटिटेटिव एनालिसिस का जो है यूज किया जाता है। ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, अपने देश की जो प्रोडक्ट जी डी पी है वो अच्छी रहेगी या कम रहेगी, उस हिसाब से हमें अपने प्रोडक्ट को, मान लीजिए हमारी गाड़ियां हैं उसको जा गाड़ियों का हमारा बिजनेस है उसको आगे बढ़ाना है या कम करना है। बिजनेस साइकिल लंबा रखना है, छोटा रखना है, सीजनल रखना है। जैसे मान लिया कोई चीज़ ऐसी है कि वो सीजनल चलती है तो फिर उसको प्रोडक्ट लाइफ साइकिल को उस हिसाब से छोटा करना है और अपना जो डिज़ाइन है, अपनी जो परफॉर्मेंस है, अपना जो प्रोडक्शन है उस हिसाब से डिज़ाइन करना है। मान लिया ठंडे कपड़ों के, गर्म कपड़ों का हमारा बिजनेस तो सीजनल बिजनेस हो गया, तो उस हिसाब से हमें अपने जो है सेट करने होंगे। Analysis of population, land economics and economics geography और operational studies of public utilities, ठीक है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट के अंदर ये थोड़ा पढ़ लेना। प्रोडक्ट रिसर्च एंड डेवलपमेंट समझो, मान लिया हमें कोई नया प्रोडक्ट डेवलप करना है तो किस किस स्टेज से होकर वो गुजरेगा, किस किस स्टेज में हमें क्या क्या काम करना है, तो वे सब चीज़ें होती हैं इसके अंदर। रिसोर्स को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारे पास अवेलेबल रिसोर्स है उससे कैसे से ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हम दे सकते हैं।
एग्जिस्टिंग जो पॉलिसी है उनको हम चेक कर सकते हैं। तो ये था। अब इसमें जो पीछे क्वेश्चन आया था इस पर शॉर्ट नोट आ सकता है, use of computer in qualitative techniques के अंदर कंप्यूटर का क्या यूज है। कंप्यूटर को यूज करने से हमारा जो है फास्ट हो गया, जो मैनुअल सारी चीज़ें थी और टाइम कंज्यूमिंग थी वो थोड़ी सी कम होगी और उसके बेस पे जो डिसीजन है थोड़े से फास्ट हो गए। लेकिन इससे फुल्ली जो है नकारा नहीं जा सकता, फिर भी जो मैथमेटिकल चीज़ें हैं, क्वालिटेटिव अप्रोचेज हैं, क्वालिटेटिव टेक्निक्स हैं, वो यूज की जाती हैं। इसके बारे में आप थोड़ा सा इसमें लिखा है, Valuation more powerful computing technique, use these techniques in to explore new sophisticated method of data analysis। जो ज़्यादा जो जटिल जो थे, गंभीर जो मेथड थे, वो सब एनालिसिस के कम हुए हैं, आसानी से हुए हैं और एक्सपेंस जो है वो कम हो गया है, प्रोसेसिंग का जो टाइम है वो कम हुआ है, क्विकली और एक्यूरेट जो है इन्फॉर्मेशन हम प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये थी पूरी जानकारी यूनिट वन के अंदर। आ, हम जो है यूनिट टू बहुत जल्द लेके आएंगे। जितना ज़्यादा आप लाइक करोगे और सब्सक्राइब करोगे तो हम समझेंगे कि आप जो है अच्छे से जो है इस यूनिट को आप चाहते हैं कि अगली यूनिट जल्दी से जल्दी आए। मैंने कोशिश किया कि आसान भाषा में इस यूनिट को समझाऊं। इस यूनिट को अच्छे से करना है क्योंकि दस नंबर कम से कम आएंगे इसमें, और जिसको मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम है निकालने में, मैथमेटिक्स में थोड़ा सा कम डिफ़िकल्टी आ रही है, उनको ये यूनिट पक्का करना है, क्योंकि ऐसे ऐसे नंबर अगर आप लेके आओगे तो मैथमेटिक्स वाले पोर्शन में कम नंबर लेके आओगे तो भी पास हो जाओगे। तो मुझे जो नेक्स्ट यूनिट जल्दी लेके आना है और किस तरीके से लेके आना है, प्लीज़ कमेंट करें और बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो क्या इसी तरीके की वीडियो और नेक्स्ट यूनिट के अंदर लेके आएँ या क्या करें। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। Thank you.